Hello everyone, welcome to my channel Priyanka vlog and cooking. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इजी, बहुत ही जल्दी से बन जाने वाली और बहुत ही टेस्टी रेसिपी पनीर दो प्याज़ा की। तो चलिए बिना देर किए हम अपना रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बताया कि मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही quick yet tasty recipe paneer do pyaza की। और उसके लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पर गर्म होने के लिए और इसमें डाल दिया है मैंने आधा बड़ा चम्मच जितना cooking ऑयल। आप अपने पसंद का कोई भी ऑयल या घी यहाँ पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे तेल जो है वो अच्छा सा गर्म हो गया है हमारा और जो सब्ज़ी हम बनाने वाले हैं यानी पनीर दो प्याज़ा बना रहे हैं, तो नाम से ही पता चलता है इसमें दो तरह से हम प्याज डालने वाले हैं। एक तो मैंने यहाँ पे चार बड़े प्याज लिए हैं और उनके पेटल्स को काट करके निकाल लिया है और जो अंदर के उसके पार्ट बच जाते हैं ना, जो बल्ब होते हैं प्याज के, उसको मैंने क्या किया है, चॉपर में डाल के बारीक चॉप कर लिया है। अभी मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे तेल में डाल के ये पेटल्स को फ्राई करके निकाल लूँगी। इसकी ज़रूरत हमको बाद में पड़ेगी, तो इसको तब तक पका लेना है, इसका कच्चापन बस निकल जाए, शेप बिल्कुल ना बिगड़े, बस इतना हमको इसको पका लेना है। और इस प्रोसेस को करने में मुझे सिर्फ दो मिनट लगे हैं। तेज़ आंच पे बस इसको हल्का सा टोस्ट करके निकाल लेना है। तेल को अच्छी तरीके से स्ट्रेन कर लीजिए और अलग से प्लेट में निकाल लीजिए। तो प्याज अच्छा डन हो गया था तो मैंने इसको अच्छे से स्ट्रेन करके निकाल दिया है अलग प्लेट में। और सेम ऑयल में मैं डाल देती हूँ यहाँ पे पनीर के क्यूब्स। मैंने दो बैच में पनीर के क्यूब्स को फ्राई करके निकाल लिया था। इसको भी हमको बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, नहीं तो वो चूवी हो जाते हैं। बस हल्का सा कलर आ जाए एजेस पे उतना ही। यहाँ पे मैंने 400 ग्राम पनीर लिया है सब्ज़ी बनाने के लिए। तो यहाँ पे पनीर जो हमने फ्राई करने रखा है इसको फ्लिप करते हुए पकाना है। ये देखिए ऐसा कलर आना चाहिए चारों तरफ से। इस प्रोसेस को करने में सिर्फ दो मिनट लगते हैं। तो ये देखिए हमारा पनीर डन है। तो इसको मैं अच्छे से स्ट्रेन करके निकाल लूँगी अलग प्लेट में और सेम ऑयल में मैं दूसरा बैच भी फ्राई कर लूँगी पनीर का। तो यहाँ पे जो मैंने पनीर लिया है वो थोड़े बड़े साइजेस में काटे हैं मैंने, क्योंकि जो प्याज लिया है ना वो भी बड़ा ही था और उसके पेटल्स भी बड़े ही हैं, तो उसी को मैच करते हुए मैंने यहाँ पे पनीर भी बड़े ही रखे हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से छोटा बड़ा या जैसे भी आपको शेप चाहिए, साइज़ चाहिए, आप वैसा रख सकते हैं। तो जब तक यहाँ पे हमारा पनीर पक रहा है हम कर लेते हैं इसकी थोड़ी मसाले की तैयारी। तो इसके मसाले प्रिपेयर करने के लिए मैंने लिया है जो बल्ब बचे थे ना प्याज के, उसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच जितना लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, पाँच से छः हरी मिर्चें, इनको मैंने बीच से स्लिट कर लिया है। आप चाहे तो फाइनली चॉप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो बड़ी इलायची ली है, इनको बीच से तोड़ लिया है। और ले लिया है चार टमाटर का प्योरे, इसमें मैंने डाल दिया था बारह से पंद्रह करीब काजू। यहाँ पे मैं ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे काजू डाला है जिससे कि सब्ज़ी की में रिचनेस आती है। और आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं अगर आप ड्राई बना रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा पनीर भी देखिए डन है, इसको भी मैं स्ट्रेन करके निकाल लूँगी अलग प्लेट में। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, हल्का सा क्रिस्प है, गोल्डन कलर आ गया है और साथ में सॉफ्ट भी है। तो अब चलते हैं आगे के प्रोसेस पे।
तो यहाँ पे तेल ऑलरेडी हमारा गर्म था तो इसमें मैंने डाल दिया आधा छोटा चम्मच जितना जीरा और जीरा के तुरंत बाद मैंने इसमें डाल दिया है बड़ी इलायची जो हमने तोड़ के रखी थी। इन दोनों को अच्छा पका लेना है कुछ एक सेकंड्स के लिए और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपना ये बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज डाल के भी इसको पका लेना है करीब पाँच से सात मिनट के लिए ताकि इसका कच्चापन सारा निकल जाए। मैं सब्ज़ी में नमक जो है वो प्याज के साथ ही डाल रही हूँ, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक यहाँ पे मैं डाल दूँगी। आप अगर बिगनर हैं तो चाहें तो बाद में भी डाल सकते हैं, जैसे सब्ज़ी आपकी 90 परसेंट डन हो जाए तब भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको नमक डाल के अच्छे से मिला लिया है और इसको पका लूँगी और साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच जितना लिया है अदरक और लहसुन का पेस्ट, इसको भी हम मिला लेंगे इसके साथ ही प्याज के साथ और इसको पका लेंगे जब तक पकाना है जब तक इसका कच्चापन ना निकल जाए और ये रिड्यूस ना हो जाए। तो इसको भी पकाने में मुझे कम से कम लगेंगे चार से पाँच मिनट।
तो इसी के साथ मैंने यहाँ पे डाल दिया है हरी मिर्ची जो हमने स्लिट करके रखी थी। आप चाहें तो इसको फाइनली चॉप कर सकते हैं या फिर आप इसको अदरक और लहसुन के साथ पेस्ट बना करके भी डाल सकते हैं। तो मिर्ची डाल के भी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए हम इसको पका लेंगे। सभी चीज़ों को पकाते हुए मुझे सात से आठ मिनट हो गया है। तेल हमारा देखिए रिलीज़ होने लग गया है और प्याज भी अच्छा पक गया है। अब इस स्टेज पे मैं डाल रही हूँ यहाँ पे पाउडर्ड मसाले, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने डाला है धनिया पाउडर। तो इन सभी पाउडर्ड मसालों को डाल के हम अच्छा सा मिक्स दे देंगे। इसको पकाने में डेढ़ से दो मिनट लगते हैं, तो इसको लगातार चलाते हुए पकाएं ताकि ये जो पाउडर वाले मसाले हैं ये जले ना। ये देखिए तेल अच्छा रिलीज़ हो गया है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें डाल दूँगी टमाटो प्यूरी। याद रखिएगा मैंने इसमें काजू डाला है क्योंकि मुझे यहाँ पे ग्रेवी वाली सब्ज़ी चाहिए। अगर आपको ड्राई पसंद है ना तो आप काजू को टोटली स्किप कर सकते हैं। वैसे अगर ड्राई में भी आप रिचनेस चाहते हैं सब्ज़ी में तो इसमें काजू ज़रूर से ऐड करें। और इसको लगातार चलाते हुए पका लेना है क्योंकि मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन का यूज़ नहीं किया है तो ये चिपकेगा। तो इसको लगातार चलाते हुए पकाना है जब तक कि साइड से तेल रिलीज़ ना हो जाए। तो यहाँ पे मुझे टमाटो प्यूरी डालने के बाद पाँच मिनट हो गए हैं पकाते हुए, साइड से तेल अच्छा रिलीज़ होने लग गया है। अब इस स्टेज पे मैं यहाँ पे डाल देने वाली हूँ एक छोटा चम्मच जितना गरम मसाला पाउडर। और गरम मसाला पाउडर डाल के हमको अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद इसको एक मिनट तक और पका लेना है। और जैसे ही तेल रिलीज़ होता दिखे और इसमें हम डाल देंगे अपना फ्राई किया हुआ पनीर और प्याज के पेटल्स और इनको अच्छे से मिक्स करके मसाले के साथ कोट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पनीर को अच्छे से पका लिया है, मसालों को कोट कर लिया है अच्छे से। इस प्रोसेस में मुझे एक मिनट लगे हैं। साथ वाले बर्नर पे मैंने पानी रखा है गर्म होने के लिए। इस सब्ज़ी में मैं गर्म पानी डालूँगी क्योंकि सारी ही चीज़ें पकी हुई हैं। अगर आप ड्राई बना रहे हैं तो पानी को स्किप कर दीजिए, बाकी प्रोसेस सेम रहेगा।
तो यहाँ पे पानी बॉईल हो गया था तो मैंने इसमें ऐड कर दिया थोड़ा सा पानी और इसको कंसिस्टेंसी को ठीक करते हुए मैंने दो पार्ट में पानी डाला है। इन टोटल मैंने 200 हंड्रेड पानी डाला है सब्ज़ी में। आप पतला गाढ़ा जैसा आपको पसंद है उस हिसाब से पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको मैं ढक्कन लगा करके पाँच से सात मिनट के लिए पका लूँगी और बीच बीच में चेक करते रहें। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे फुल पे किया है और इसको ढक करके पका लूँगी। तो सब्ज़ी को पकाते हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं। ढक्कन खोल के चेक कर लेते हैं। ये देखिए, तेल अच्छा ऊज़ आउट हो गया है और सब्ज़ी हमारे बिल्कुल डन है। मैंने इसको ना एक बार बीच में खोल के चेक कर लिया था तो उसी स्टेज पे मैंने डाल दिया था कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके। सॉरी, वो क्लिप करप्ट हो गई इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पाई उसका वीडियो। तो ये सब्ज़ी डन है। गैस का फ्लेम मैंने कर दिया है बंद और डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए, बहुत ही फ्रेश खुशबू आती है हरा धनिया डालने से, ज़रूर से डालें। और ये देखिए हमारी गर्मा गर्म paneer दopyaza की रेसिपी बन कर के तैयार है। आप इसको रोटी, चावल, नान, पराठा किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है, मैं क्या बताऊँ। आप बिल्कुल इसको बना के ट्राई कीजिए, बहुत ही पसंद आने वाली है। आप कर लीजिए वीडियो को लाइक, तब तक मैं कर लेती हूँ इसकी प्लेटिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म paneer dopyaza ग्रेवी वाली हमारी रेसिपी बन करके तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसको ट्राई बिल्कुल करिएगा, मेरी गारंटी है आपको बहुत पसंद आने वाली है। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं ना तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी तरीके की यमी रेसिपीज़ के साथ मैं आपसे मिल सकूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।